Hello everyone, I am Lokesh and welcome back to the channel. So friends, this video is related to Accenture Wipro interview result out for 22 to 2019 batch AAC examination and Wipro final sem mail. आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। Accenture टीम ने रिजल्ट रिलीज कर दिया है विप्रो का फाइनल सेमेस्टर एग्जाम अपडेट से। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मैं आपको बता दूं चैनल पे काफ़ी सारी वीडियोस है, ज़रूर से देखिएगा। इससे आपको एक आइडिया लग जाएगा कि कौन सी Hiring चल रही है और कौन सी Hiring किस batch के लिए नहीं है। ठीक है, तो accenture की बात करते हैं। ये आया है, hi thank you for your interest in a pursuing a career with Accenture, we appreciate your time and efforts for participating our recruitment process, we regret to inform that you have been shortlisted for this position, hence your recruitment journey ends here and we are closing your application request. Regards recruitment team Accenture in India. मैं आपको एक और मेल दिखा देता हूं जो कि इससे रिलेटेड है। आप यहां पर देख सकते हैं कि thank you for your interest in pursuing a career with Accenture. अब मैं आपको बता दूं कि बहुत सारे कैंडिडेट्स ये बोल रहे हैं कि सर हमारे तो कोड भी चल गए थे, हमारा इंटरव्यू भी बहुत अच्छा गया और हमने सारे क्वेश्चंस के आंसर दिए, तो भी हमें क्यों नहीं सिलेक्ट किया गया। देखिए, it is totally depend on the Accenture team कि वो किस पॉइंट्स को मतलब कंसिडर करते हैं सिलेक्शन के लिए, और ये कंपनी की एक प्राइवेट इंफॉर्मेशन है, इसलिए वो इन चीज़ों को डिस्क्लोज नहीं करेंगे। इसी के साथ साथ मैं आपको बता दूं कि आपकी परफॉर्मेंस, ओवरऑल परफॉर्मेंस देखी जाती है। अब वो सारी परफॉर्मेंस देख सकते हैं। देखिए, इसमें तो कोई क्राइटेरिया था ही नहीं, पर हो सकता है कि उन्होंने दूसरे राउंड्स की भी आपकी परफॉर्मेंस देखी हो, क्योंकि हमें लगता है कि हमने सही किया है, पर कंपनी के हिसाब से क्या हो सकता है वो बहुत अलग बात है। अब मैं आपको यहाँ पर बता दूं, या हो सकता है कि उन्हें और मतलब आपसे एक्सपेक्टेशंस होगी कि नहीं, इस चीज़ में आप और ज़्यादा अच्छा होना चाहिए तभी हम आपको हायर करेंगे। तो ये सारे पॉइंट्स है। तो मेरी आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि होप नहीं खोना है, ठीक है। अभी accenture की आगे भी Hiring आएगी, उसमें भी अप्लाई करना है। जो मिस्टेक्स इस बार कर दी है अगली बार नहीं करना है। इसी के साथ साथ मैं आपको बता दूं, सेकंड अपडेट विप्रो का है जो कि final semester exam update elite F Y twenty three है। इसकी लास्ट डेट फिफ्टींथ मार्च है। मैं आपको बता दूं, प्रोजेक्ट डिप्लॉयमेंट इफिशिएंटली प्लान करने के लिए वो आपकी क्विक इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं आपके फाइनल सेमेस्टर एग्जाम शेड्यूल से रिलेटेड, तो आपको अपना रिस्पॉन्स देना है। तो ये एक बात बता दूं कि ये अगर आपको मेल आया तो आप रिस्पॉन्स दे दीजिएगा, अगर आपके पास कोई मेल नहीं आया तो कोई बात नहीं। पर accenture का अगर अभी तक कोई सिलेक्शन मेल नहीं आया है तो वेट कर लीजिए, और रिजेक्शन मेल आ गया है तो होप खोने की कोई ज़रूरत नहीं है, होप लूज नहीं करना है। आने वाली हायरिंग्स में अप्लाई कर सकते हैं आप। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा, और कोई वीडियोस चाहिए comment section में मुझे बता दीजिएगा। Thanks for watching the video.